अब आता है Thar desert region, Thar desert, Thar desert, Thar desert about 85%, 85% जो कि डेजर्ट का है, desert 85% of Thar desert is located in India. Thar desert का 85% अपने इंडिया के अंदर लोकेटेड है और 15% जो कि पार्ट है वो अपने पाकिस्तान के अंदर लोकेटेड है, ठीक है। More than 60% of desert lies in Rajasthan. More than 60% से ज़्यादा जो कि डेजर्ट है वो राजस्थान के अंदर मिलता है। जैसे 62% राजस्थान के अंदर मिलता है और बचा हुआ पार्ट, बचा हुआ पार्ट जो है कि 62 के बाद में जितना भी पार्ट बचा हुआ है वो गुजरात, पंजाब और हरियाणा के अंदर मिलता है। गुजरात, पंजाब और हरियाणा के अंदर मिलता है अपने को। अब आता है बॉल्सन। बॉल्सन, बॉल्सन है the water, water basin, water basin और lakes found in middle of mountain. Water water basin और लेक्स, वाटर बेसिन और लेक्स जो कि फाउंड होती है मिडल ऑफ माउंटेन्स के बीच में, ठीक है। वाटर बेसिन जैसे कि अपने को बोलते हैं सांभर लेक, जिसको बोल सकते हैं अपन सांभर लेक अपन जिसको बोलते हैं। अब आता है दोहरा और दोरियन, दोरे और दोरियन, दोहरा और दोरियन। Shifting sand dunes are known as dhora, dhorian. जो कि शिफ्टिंग सैंड ड्यून्स हैं उनको अपन बोलते हैं dhorian. Shifting sand dunes are known as dhorian और wavy type sand dunes are known as dhore. और जो वेवी टाइप सैंड ड्यून्स हैं उसके अपन बोलते हैं दोरे, ठीक है। और ये थोड़ा अपने डेफिनेशन उल्टी हो गई थी, तो दोरे इसको बोलते हैं वेवी को और शिफ्टिंग बोलते हैं दोरियन को। और दोनों, दोनों अपने को सबसे ज़्यादा मिलते हैं जैसलमेर के अंदर। दोनों टाइप के सैंड ड्यून्स कहाँ मिलते हैं अपने को? जैसलमेर के अंदर मिलते हैं। अब आता है ओएसिस। ओएसिस क्या है? ओएसिस क्या है कि एक place, a place in desert where the water and where the plants are grow, जहाँ पे वाटर और प्लांट्स ग्रो होते हैं, जहाँ पे प्लांट्स ग्रो होते हैं और वाटर डिपॉजिट होता है, उसे अपन बोलते हैं दोरियन, सॉरी ओएसिस, ठीक है। अब बालसन थार डेजर्ट हो गया। अब सेमी एरिड और एरिड रीजन अपन देख लेते हैं। Semi arid, semi arid desert और Bangar region. Semi arid desert, सेमी एरिड डेजर्ट और Bangar region. This physical type is located between arid and Aravalli region. Arid और अरावली रीजन, एरिड और अरावली रीजन के बीच में ये अपना लोकेटेड है सेमी एरिड डेजर्ट। और a physical division which is located between 25 centimetre isohyet, जो कि 25 सेंटीमीटर आइसोहाइट लाइन से 50 सेंटीमीटर आइसोहाइट लाइन तक मिलता है। 25 सेंटीमीटर आइसोहाइट लाइन से 50 सेंटीमीटर आइसोहाइट लाइन तक मिलता है। According to the according to the study of semi arid desert again divides होता है चार पार्ट्स के अंदर। सेमी एरिड डेजर्ट से अगेन डिवाइड्स होता है चार पार्ट्स के अंदर। लूनी बेसिन, लूनी के बाद में नागौरी अपलैंड, लूनी के बाद में नागौरी अपलैंड, फिर आता अपने Shekhawati, Shekhawati inland drainage area, Shekhawati inland drainage area, और फिर आता Ghaggar basin, Shekhawati inland drainage area, फिर आता घग्गर बेसिन। अब आता Luni basin, Luni basin, Luni basin, Luni basin इसके अंदर जो आता है लूनी बेसिन के अंदर it is called as Godwar basin, जिसको गोडवाड बेसिन भी बोलते हैं, गोडवाड बेसिन भी बोलते हैं। और इसका एक्सटेंशन है अपने जालोर के अंदर, फिर आता है अपने जालोर के बाद में बाड़मेर, बाड़मेर के बाद में पाली, पाली के बाद में अपना आता है सिरोही, सिरोही के बाद में आता है अपना जोधपुर। लूनी कहाँ पे है? अपने जालोर, पाली, बाड़मेर, सिरोही और जोधपुर के अंदर, जालोर के अंदर। जालोर के अंदर इसको बोलते हैं रन, अपने रन ऑफ नहर, रन ऑफ नेर, रन ऑफ नहर बोलते हैं अपने जालोर के अंदर इसको। नेहड़ की रन बोलते हैं, नेहड़ की रन बोलते हैं जालोर के अंदर। और अपने पाली के अंदर, पाली के अंदर इसको बोलते हैं काला बाला, काला बाला डूंगर। Kala Bala Dungar is located in Pali in east basin के अंदर। इसका जो ईस्ट बेसिन है उसके अंदर जो लोकेटेड है काला बाला डूंगर, जो कि पाली के अंदर है, ठीक है। और इसका जो बेसिन है, जो सेलाइन प्लांट्स वहाँ पे मिलते हैं उसे बोलते हैं अपन हेलोफाइट। सेलाइन प्लांट्स होते हैं उसे हेलोफाइट बोलते हैं। तो हेलोफाइट प्लांट्स कहाँ पे मिलते हैं? बाड़मेर रीजन के अंदर। इसके बाड़मेर रीजन के अंदर हेलोफाइट प्लांट्स मिलते हैं। अब आता है नागौरी अपलैंड। नागौरी अपलैंड जो कि ब्रेन वाटर लेक्स है। Brain water lakes are located in highest found in Nagaur, found होती है नागौर के अंदर, नागौर के अंदर फाउंड होती है। मोस्ट फ्लोराइड रीजन है, मोस्ट फ्लोराइड रीजन है जो कि वेयर फ्लोरोसिस डिजीज होती है, जहाँ पे फ्लोरोसिस डिजीज होती है, फ्लोरोसिस डिजीज होती है, मोस्ट फ्लोराइड रीजन है। और जहाँ पे कोल्ड हम्प बेल्ट और बांका बेल्ट, जिसको हम्प बेल्ट और बांका बेल्ट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हम्प बेल्ट और बांका बेल्ट, हम्प बेल्ट और बांका बेल्ट बोलते हैं इसको। और वो लोकेटेड कहाँ पे है? नागौर और अजमेर रीजन के अंदर। नागौर और अजमेर रीजन के अंदर ये लोकेटेड है।
फ्लोराइड रीजन है, मोस्ट फ्लोराइड रीजन है और फ्लोरोसिस डिजीज़ होती है, फ्लोरोसिस डिजीज़ होती है। और यहाँ पे क्या होता है, सिलिकॉन भी मिलता है। अब आता है Shekhawati inland drainage region. Shekhawati inland drainage region, Shekhawati inland drainage region के अंदर क्या है कि इसके अंदर यहाँ पे जब शेखावटी डायनेस्टी ने रूल किया था, इस कारण इसका नाम शेखावटी पड़ गया था। और तोरावटी भी रीजन भी इसी में आता है, ठीक है, तोरावटी भी इसी में आता है, शेर भी इसमें आता है, बीड भी इसमें आता है। तो अपने शेखावटी डायनेस्टी ने अभी यूज़ किया था सीकर और चूरू, सीकर और झुंझुनू इसके अंदर हो गया, सी एस जी इसके अंदर हो गया। और यहाँ पे आता है जोहड़। जोहड़ क्या है ये? जोहड़ है कि जो रो वेल्स है, मतलब कच्चे जो कुएँ हैं वाटर के, उन्हें अपन बोलते हैं जोहड़। अब आता है शेर। शेर क्या है? शेर यहाँ पे है कि जो पॉन्ड्स फाउंड होते हैं मानसून रीजन के टाइम पे, मानसून पीरियड के टाइम पे शेखावटी रीजन में, उसे वन बोलते हैं शेर। अब आता है बीड। बीड क्या है? बीड ये क्या है कि पोस्चर लैंड है। बीड जो कि पोस्चर लैंड है, जो कि कंजर्वेशन रिजर्व है, it is listed in conservation reserves of Rajasthan state. Rajasthan state के कंजर्वेशन रिजर्व्स के अंदर लिस्टेड है ये, ठीक है। और फिर तोरावटी, तोरावटी पता ही है अपने को, तोरा डायनेस्टी ने रूल किया था, वहाँ पे तोरावटी रीजन है, ठीक है। और घग्गर, अब आता है घग्गर, चौथा part D, Ghaggar region. Ghaggar region के अंदर अपने आते हैं दो ही डिस्ट्रिक्ट आते हैं, श्री गंगानगर और हनुमानगढ़। श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ ये दो ही डिस्ट्रिक्ट आते हैं। और इसके अंदर जो काठी और बग्गी, लोमी और फर्टाइल सॉइल फाउंड होती है यहाँ पे, ठीक है। काठी बग्गी, काठी बग्गी, लोमी और फर्टाइल सॉइल, ठीक है, loamy and fertile soil in this basin found होती है श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ के अंदर, ठीक है। अब खड़ीन, desert related important points. खड़ीन, खड़ीन किसको बोलते हैं? खड़ीन बोलते हैं जैसे कि कोई टेम्परेरी लेक है, लोकेटेड है खड़ीन, उसे खड़ीन और प्लाया बोलते हैं नदन जैसलमेर के अंदर। खड़ीन बोलते हैं नदन जैसलमेर के अंदर, कोई टेम्परेरी लेक है उसको खड़ीन। In this lake khadin agriculture was started by Paliwal Brahmans. Khadin agriculture Paliwal Brahmans के, के, के टाइम पे शुरू हुई थी खड़ीन एग्रीकल्चर। और यहाँ पे टेम्परेरी लेक्स होती हैं, क्या होती है? टेम्परेरी लेक्स होती हैं। और rabi crops are mainly sown in these lakes. और रबी क्रॉप मेनली उगाई जाती है इनके, इन रीजन के अंदर रबी क्रॉप्स उगाई जाती है। अब आता है रन और टाट। रन और टाट, रन और टाट क्या है? रन और टाट डेजर्ट के अंदर जो मार्सी सलाइन इनफर्टाइल लैंड है, डेजर्ट के अंदर marshy saline इनफर्टाइल लैंड है। डेजर्ट के अंदर जो मार्शी सलाइन इनफर्टाइल लैंड है उसे बोल बोलते हैं रन ऑफ़ टाट। इसके अंदर मैक्सिमम फाउंड होता है ये जैसलमेर और बाड़मेर रीजन के अंदर। मैक्सिमम कहाँ होता है? बाड़मेर और जैसलमेर रीजन के अंदर रन और टाट अपने को मिलता है। अब जैसे कि अपने को चूरू के अंदर, चूरू के अंदर अपने को मिलते हैं दो रन और टाट, जैसे कि ताल छापर और पनिहारी, पनियारी रिन। ताल छापर और पनियारी रिन अपने को मिलते हैं चूरू के अंदर। और जोधपुर के अंदर, जोधपुर के अंदर अपने को मिलते हैं फड़ौदी, फलोदी और बाप। फलोदी और बाप अपने को इसके अंदर मिलते हैं जोधपुर के अंदर। फलोदी और बाप अपने को फल जोधपुर के अंदर मिलते हैं। और जैसलमेर के अंदर अपने को मिलता है भाकरी और पोखरण, भाकरी और पोखरण, भाकरी और पोखरण अपने को जैसलमेर के अंदर मिलते हैं, भाकरी और पोखरण, ठीक है। और बाड़मेर के अंदर अपने को मिलते हैं थोब, बाड़मेर के अंदर अपने को मिलते हैं थोब, थोब अपने को मिलता है बाड़मेर के अंदर। Water belt, water belt, water belt जैसे कि पोखरण से लेके मोहनगढ़ तक, पोखरण से लेके मोहनगढ़ तक, पोखरण से मोहनगढ़ तक सोलह साठ किलोमीटर तक की जो रेंज है उसे अपने बोलते हैं मो पोखरण से लेके मोहनगढ़ तक का वाटर बेल्ट है, इसको अपन बोलते हैं। अब जैसे कि लाठी सीरीज, लाठी सीरीज और Saraswati river, Saraswati river Lathi series. अब remaining underground water is Saraswati river और उसे बोलते हैं अपन लाठी सीरीज। और it is located between Pokhran और मोहनगढ़ के अंदर, Pokhran to Mohangarh, Pokhran to Mohangarh और जीन जैसलमेर, जैसलमेर के अंदर पोखरण टू मोहनगढ़ के अंदर। अब जो कि चांदन ट्यूबवेल है, Chandan tubewell are called pot of Thar, pot of Thar बोलते हैं चांदन ट्यूबवेल को, चांदन ट्यूबवेल्स को पोर्ट ऑफ थार बोलते हैं, जो कि लोकेटेड है on Lathi series of Chandan village, Chandan village की लाठी सीरीज के अंदर। अब Akal wood fossil, fossil park, Akal wood fossil park, Akal wood fossil park ये oldest wooden remains of Jaisalmer, oldest oldest wooden remains of Jaisalmer को बोलते हैं अपन नेशनल डेजर्ट पार्क, और जो करंटली नेशनल डेजर्ट पार्क के नाम से भी जाना जाता है। और यह भी फॉर्मेशन ऑफ राजस्थान एक फॉर्मेशन पीरियड है जो कि जुरासिक पीरियड को अपन फॉर्मेशन पीरियड बोलते हैं, जो कि 180 मिलियन ईयर्स पुराना है, 180 मिलियन ईयर्स पुराना है, ठीक है। आकल वुड फॉसिल पार्क कहाँ पे ये वुडन रिमेन्स है, वुडन रिमेन्स है किसके, अपने नेशनल डेजर्ट पार्क के अंदर है और ये जैसलमेर के अंदर है। अब Bap boulder, Bap boulder, Bap boulder clay है जो कि sediments and large stones, sediments और लार्ज स्टोन, सेडिमेंट्स और लार्ज स्टोन्स को Sediments and large stones को अपन बोलते हैं। Baap boulder, boulder clay is formed in glacier और आइस शीट्स के अंदर मिलती है। ग्लेशियर और आइस शीट्स के अंदर अपने को मिलती है क्या? बाप बोल्डर, ठीक है। अब formation period of Bap boulder clay है, क्ले है इसके अंदर Permo Carboniferous period, Permo Carboniferous period जो कि 250 से 280 मिलियन ईयर्स पहले का है, 250 से 280 मिलियन ईयर्स पहले का है, ठीक है। और बाप बोल्डर ये क्या है? बाप बोल्डर क्ले जोधपुर के अंदर। अब आता है पेंजिया, पेंजिया अल्फ्रेड वेगनर के अनुसार दो पार्ट्स के अंदर।